पलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आज देखे फ्रेंड्स मैं आप लोग के लिए बहुत ही खुबसूरत एक सॉक्स लेकर आई हूं इसको बनाना बहुत ही इजी है और अराम से आप इसको बना सकते हैं तो चलिए इसका बस मैं आप लोग को मेजर्मेंट बताऊंगी क्यो पांच नंबर का बनाया है यह चार से पांच नंबर को भी आ जाएगा और पांच नंबर को भी आ जाएगा तो इसकी लंबाई देखिए हम बात करते हैं लंबाई की यहां पर कितना टोटल इसकी हमने यह लंबाई रखी है तो देखिए हमने बीना खीचे हुए मैंने इसक लंबाई सिर्फ 14 इंच रखी है अगर आप लोग 6 नंबर के लिए बना रहे हैं तो इसको इसकी लंबाई 15 इंच रखेंगे ठीक फंदे आपको इतना ही डालना है 18 फंदे यह आप 20 फंदे भी कर सकते हैं तो यह हमारे इपको तो आपको की वडिया नो नंबर का और फंदे 18 फंदे लिए 18 फंदे लेने के बात देखें आसwu मैं यह रिद कलर से बनाई है फिर चार ये 3 जब हमारा समयला के你看 यह जैंक हमने ये center में ये center में हमारा आएगा तो इसको हमने देखे कितनी लाइन बनाए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस दस line हमने ये बीच में रखा है फिर वही हमने repeat करना है तीन इधर, फिर चार ये, तीन इधर, चार ये, ऐसे हमने ये repeat किया हुआ है उल्टा फोल्ड कर देना है उसके बाद जिस भी दोनों color में से कोई सब भी आप color का उन ले सकते हैं तो हमने आप ए cream color का ले लिया है धागा और ये उन लिया है इसको हमने double करके सुई में देखे डाल लिया अब इसकी हम सिलाई करेंगे तो सिलाई आपको यहां से करना है ये हमारा back side आएगा यानि पीछे की side रहेगा एड़ी के पास तो इसकी हम सिलाई यहां से करेंगे और यह वाला देखे जहां से हमने दागा चेंज किया है यह हमारा नीचे के part रहेगा देखे पंजे पर नीचे तो देखे इसकी सिलाई हम यहां से लेके यहां से और यह नीचे की side रहेगा तो इसकी सिलाई हम यहां तक कर लेते हैं इसके बाद आपको इधर का ओपर का सिल हाँगे तो चलिए नौर्मल सिलाई हम जैसे करते हैं उतना इहां तक करके फिर आप लोग को दिखाथा अब देखिए फ्रेंट्स हमने इसके सिलाई इतना कर लिया है यहां से लेके यहां ऐसके में इसकी सिलाई करनी है जिसको हम सीधा करेंगे उसके बाद आपको देखिए, सारी उल्टे में ही सिलाई करेंगे, अब देखिए जितना भी आपको पैर डालने के लिए इस पे इस चाहिए, मतलब जर से जब आप पैर डालेंगे उतना आपको रखना है, ठीक है, बाकी का हम देखिए यहां से लेके, दो धारी लेके ये रेड़ वाले, इसकी सिलाई करेंगे, लेकिन हमको इसकी सिलाई कैसी करनी है, गोलाई में, तो चलिए देखते हैं, गोलाई में सिलाई करेंगे इसकी, देखिए एक पार्ट से इसको ऐसे लेके, सिलाई करनी है, अब देखिए, इसको आपने ऐसे ही, सबी फंदे मिसे में से लेड़ की, बीकी इस आपको पोरे धोगे को लेंग कीचना है, यह दखिया, इसको अपने देखिए जो हमारा धागर है इसको पूरा नहीं खीचे में इसको अपने पैसे दो से तीन बार ऐसे खीच के नौट लगा देना है इसको मेरी पे थोड़ा चा पक्का कर लेंगे यानि लॉक कर देंगे दागे को ताकि हमारा यह नहीं से खुलेना देखिए मेह पे यह दागे को पटकी अब इसको सीधा करेंगे सीधा करने के बाद आप देखेंगे बहुत ही खुबसूरत जोती बनके आईए फ्रेंड्स पहनने पर बहुत ही अच्छी इसकी फ्लॉटिंग आती है अब आप चाहें तो यहां पर देखें कोई फ्लॉवर बना के लगा सकते हैं यहां पर या तो आप कोई फैंसी बटन लगा सकते हैं चलिए इसको पहन के आप लोग को दिखाते हैं यहां पर देखें फ्रेंड्स कित्ती खुब्सूरत इसकी फ्लॉटिंग आया है तो आप लोग जरूर इसको ट्राइ करें और सिर्फ एक पट्टी समने बनाएं यहां पर आप लोग फ्रावर जरूर लगाए या कोई सोब बटन बहुत ही प्यारा यह देखें बनके आया है फ्रेंड्स दिए वीडियो आप लोग को कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो को आप लोग जादा जादा लाइक करें शेयर करें नहीं जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू